हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे अयोध्याव और देश मास्यों ने सेंकडों वर्सों का बियोग सहा है उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दोरां मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थी स्यावर राम चंद्र की जयाए स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशीगन यहां उप्रस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब से खाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिश्चा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभुत्पुर्व धैरिया अंगिनत बलिदान क्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए है इस शुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्भ गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूं कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे है हमारे राम लला अभी दिव्य मंदीर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोर ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नएक काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मांसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूं मैं माता जान की लक्ष्पन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूं मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूं मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूं कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समय हमारे आस पास उपस्तित है मैं इन से भी दिव्य चेत्राओं को भी क्रतग्यता पूर्वक नमन करता हूं मैं आज प्रभुस्री राम से छमा या चना भी करता हूं हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए है आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभु राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदा जिन लिखा है प्रभु विलो की हर्थे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभु का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समग्र देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे योग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासियों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभुसिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर व्यक्त करूंगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता भ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैं स्रीराम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्ट बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा कि अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरां मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवित्र त्रिपायर मंदीर हो आंधर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनाथ स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष कोड़ी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सव भाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेश कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेश रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशिद करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंत यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और यह राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असिम है और रामायन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है पर यह देश्वासियों आज इस एक्तिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम यह शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई हैं उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रनी हैं साथियों आज का यह अवसर उत्सवता का ख्शन तो है लेकिन इसके साथ ही यह ख्शन भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्शन है हमारे लिए यह अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनएका भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्टिल परिस्तित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो यह बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए राम लला के इस मंदिर का निर्मा भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीख है हम देख रहे हैं कि निर्मान किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पस पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम समधान है राम सिर्फ हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साध्यों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में हैं आज अयोज्ध्या का यह उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की प्रतिष्ठा वसुद्हेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयोध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है यह श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रान प्रतिष्ठा है यह साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपून विश्व को है सर्वे भवन को सुखेदा यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिग दर्शन का मंदिर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागव हो अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर प्रतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश वातियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है श्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्योग का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अवसर पर जो दैव जो दैवी आत्माएं हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुखत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूं यही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान चे आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूप की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ति हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन यह ऐसे गुण हैं जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता है प्रतेग भारतिय में भक्ति सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार बनेंगे और यहीं तो हैं देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहते थी राम आएंगे प्रत्य भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे हैं निशाद राज का राम के प्रति समोहन प्रभु राम का निसाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान हैं करति भारत्य में अप्नत्व की बंदूत्व की यह भावना समर्थ सक्षम भग्व्य दिव्य भारत का आधार बने और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार साथियों आज देश में निराशा के लिए रत्ती भर्विस्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ अगर कोई ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक को दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यानी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्टा देखिये वियं महाबली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को परास्त नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी करतव्य की यही पराकास्ता समर्त सच्षम बव्य दिव्य भारत का अधार है और यहीं तो है देव से देश और राम से राष्ट के चेतना का विस्तार आएए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल-पल शरीर का कान-कान राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड़ देंगे मेरे देश वास्यों प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विख्सित भारत के लिए हमारे परीश्णम की पराकाष्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वैवोशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्यों ये भारत के विकास का अमरत काल है आज भारत युवाश शक्ति की पूंजी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारात्मक परिस्तितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चांद पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पांच जाकर मिशान आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना परंपरा की पवित्रता और आधुनित्ता की अनन्तता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है यह भव्य राम मंदिर साची बनेगा भारत के उतकर्स का भारत के उदय का यह भव्य राम मंदिर साची बनेगा भव्य भारत के अब युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमाणित हो अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगड़िक सक्ती से जन्वा हो तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबहु नहीं है ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है सताब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुंचे हैं हम सब ने इस युक का इस कालखन का इत्लिजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं हम विकास की उंचाई पर जाकर ही रहेंगे इसी भाव के साथ राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए आप सभी को बहुत बहुत सुपकामरा है सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम शियावर राम चंद्रकी शियावर राम चंद्रकी शियावर राम चंद्रकी